तो सिक्स पॉइंट सिक्स तक हमने कंप्लीट कर ली है। सिक्स पॉइंट सेवन पे आ जाओ। जैसे डेरिवेटिव में प्रोडक्ट रूल होता था, इसी तरह सिक्स पॉइंट सेवन में आप लोगों की एक्सरसाइज थी एक, जिसका नाम था Integration बाय पार्ट्स। ये आप उस वक्त यूज़ करते हो जब दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं और आपने उनको इंटीग्रेट करना है, तो आप ये वाली टेक्निक यूज़ कर रहे होते हो जिसको आप Integration बाय पार्ट्स कहते हो। आ, इसका जो फॉर्मूला है जो आप एक्सरसाइज में यूज़ कर सकते थे वो मैं मेंशन कर देता हूँ, लेकिन यहाँ पे आप एमसीक्यूज़ में वो यूज़ करोगे नहीं। फॉर्मूला ये था कि u integral v d x minus integral d u upon d x integral v d x और एंड पे आप डी एक्स लगा देते हैं। तो ये कंप्लीट फॉर्मूला था जिसके ज़रिए से आप Integration बाय पार्ट्स वाली टेक्निक जो है ना उसको परफॉर्म करते थे। अच्छा जी, अब आ, ये जो फॉर्मूला है आपने देखा होगा एक्सरसाइज में, जब आप इसको अप्लाई करते थे तो आपके पास बहुत बड़ा इंटीग्रल आता था। तो अगर आप ये यूज़ करोगे तो बहुत बड़े आपके पास प्रोसेसेस होंगे, you let करोगे, we let करोगे, फिर पूरा फॉर्मूला अप्लाई करोगे, सॉल्व करोगे। तो इसकी एक बहुत ही वर्ल्ड फेमस ट्रिक है, वर्ल्ड फेमस इसलिए कि बहुत ही मशहूर ट्रिक है, आ, उसका नाम है डी आई मेथड। इसको डी आई मेथड भी कहते हैं, टेबुलर मेथड भी कहते हैं, ये इसके नाम है। तो अब इस ट्रिक की वजह से आप डायरेक्ट आंसर निकालोगे। वैसे आपको पता होगा कि आप you let करते थे, फिर उसको यू को याद रखो, डिफ्रेंशिएट करते हैं हम, वी को हमेशा इंटीग्रेट करते हैं। तो उसके बाद पूरा प्रोसेस करते थे, फॉर्मूला अप्लाई करते थे। तो एक तो चीज़ ज़हन में रखो, इस मेथड में भी ये चीज़ होगी कि आपने यू को डिफ्रेंशिएट करना है, वी को आपने इंटीग्रेट करना है। दूसरी चीज़ कि यू आप उसको डिसाइड करोगे, यू को डिसाइड करने के लिए ये फॉर्मूला होता था, फॉर्मूला नहीं कह सकते इसको, एक आप लोगों के आसानी के लिए एक आ, इसको हम एब्रीवेशन कह सकते हैं, एक्रोनिम भी कह दो, कुछ भी कह दो इसको। आ, होता ये कि L for logarithmic, I for inverse trigonometric, A for algebraic, T for trigonometric, E for exponential. कहने का मतलब जब कोई भी दो फंक्शन एक साथ मौजूद हैं तो आप ये देखोगे कि उनमें से पहला लेट कर लो एक लोगैरिथमिक है और एक ट्रिग्नोमेट्रिक है, तो जो इसमें पहले आ रहा है उसको आप you decide करोगे। अगर लोगैरिथमिक और ट्रिग्नोमेट्रिक आ जाए तो आप यू किसको लोगे, एल को लोगे। जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूँ, यहाँ पे एग्जाम्पल है भाई एक्स स्क्वायर कॉस एक्स। अब एक अलजेब्रिक फंक्शन है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो ए पहले आता है तो आप यू लोगे अलजेब्रिक को और फिर वी ले लोगे आप ट्रिग्नोमेट्रिक को। तो जो पहले आएगा ना उसको आपने यू लेना होता है। तो ये दो चीज़ों को कंबाइन करके हम ये ट्रिक बनाते हैं पूरी। सबसे पहली चीज़ मैंने बताया इस ट्रिक में क्या होगा कि u और v आप डिसाइड करोगे। A पहले आता है तो u आप लोगे भाई एक्स स्क्वायर को और v आप ले लोगे दूसरे फंक्शन को। तो आपने इस टाइप का एक टेबल बना लिया, u v, u आपने एक्स स्क्वायर को लिया, v आपने cos x को ले लिया। उसके बाद दूसरी चीज मैंने क्या बताई थी कि u को आप इंटीग्रेट करते हो और v को आप डिफरेंशिएट करते हो। तो एक्स स्क्वायर का derivative two x, two x का डेरिवेटिव टू, टू का derivative zero, x square का derivative two x, two x का डेरिवेटिव टू और टू का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो होता है। इसी तरह इंटीग्रेट भी आप कर दो, कॉस का इंटीग्रल साइन, साइन का integral minus cos, minus cos का इंटीग्रल माइनस साइन। आपने स्टेप बाय स्टेप सबको इंटीग्रेट कर देना है। कॉस को इंटीग्रेट करो साइन आएगा, साइन को इंटीग्रेट करो माइनस कॉस, माइनस कॉस को इंटीग्रेट करो तो माइनस साइन। ये समझ लो आपका आधा सवाल कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप इस ट्रिक में क्या करते हो, आप डायगनली मल्टीप्लाई करते हो, आप इस तरह मल्टीप्लाई करो, फिर नीचे करने की जरूरत नहीं है। जैसे ही आपके पास जीरो हो जाए ना तो फिर आपको और सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो जीरो नहीं होगा ना, ये तो चलता जाएगा। लेकिन आपने देखा कि एक तरफ जीरो आ गया है, बस आप रुक जाओ, आपको मजीद इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपने देखा यहाँ पे जीरो आ गया तो इसको भी आप यहीं तक करो, मजीद सॉल्व ना करो इसको। उसके बाद आपने क्या कर दिया, ये डायगनली आपने लाइंस लगा दी। अब पहली टर्म के साथ पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, पॉजिटिव, फिर नेगेटिव। अब आप इसको सॉल्व करो, इसके साथ नेगेटिव लगाओ या ना लगाओ बात एक ही है, जीरो है ये पूरा। अब आप डायरेक्ट आंसर लिखोगे इसका। Integration बाय पार्ट में आपको याद हो तो आप पूरा सॉल्व करते थे, उसके बाद आंसर आता था। अब आप डायरेक्ट आंसर लिखोगे कैसे, आप एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो साइन से, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर साइन एक्स, और साइन क्या होगा इनका पॉजिटिव। टू एक्स को मल्टीप्लाई करो माइनस कॉस से, लेकिन ये वाला माइनस भी मौजूद है, तो इस माइनस से ये वाला माइनस पॉजिटिव हो जाएगा, आपके पास आ जाएगा टू एक्स कॉस एक्स। फिर टू को मल्टीप्लाई करो माइनस साइन से, तो ये हो जाएगा माइनस टू साइन एक्स, और एंड पे आप प्लस सी लगा दो, that's it. अभी आप वैसे सॉल्व करते तो आपका बड़ा टाइम लग जाता, ठीक है। आपको दो दफ़ा Integration में पार्ट लगानी पड़ती है यहाँ पे, एक दफ़ा से काम नहीं चलता। लेकिन इस मेथड से आपका एक ही स्टेप में पूरा आंसर आ गया है। तो क्या मैंने प्रोसेस किया है, मैं दोबारा एग्जाम्पल देता हूं, दोबारा सॉल्व करता हूं तो आपको मजीद क्लियर हो जाएगा। अब मैं एक और एग्जाम्पल देता हूं, लेट कर लो आपके पास आ जाए एक्स स्क्वायर और कोई एक्सपोनेंशियल लिख देते हैं ई की पावर एक्स, इसको आपने इंटीग्रेट करना है। तो अब जरा आप देखो क्या मेथड है सर, वाह। अगर आप देखो यहाँ पे ये अलजेब्रिक है और ए जो है वो एक्सपोनेंशियल है। अच्छा, इस पे भी आप दो दफा Integration बाय पार्ट करोगे, ये मुझे पता चल जाता है, अगर आप लोग भी सोचो आपको पता चल जाएगा। एक दफा में Integration बाय पार्ट नहीं होगी, आप दो दफा करोगे इसमें, अगर आप मैनुअली इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करोगे तो। लेकिन इस ट्रिक से आपको एक या दो दफे का मसला नहीं होता, एक ही स्टेप में आपका आंसर आ जाता है। इसको आप अलजेब्रिक ले लो, आ, मतलब ये अलजेब्रिक है ये एक्सपोनेंशियल है, तो ई बाद में आता है, ए पहले आता है, तो जो पहले आता है उसको आप you let करते हो।
तो u आप लेट कर लोगे एक्स स्क्वायर को और v late कर लोगे e की पावर x को। अब मुझसे ये सवाल नहीं पूछना कि सर ये बोर्ड में कर सकते हैं नहीं कर सकते। सर ये ऐसी ट्रिक बोर्ड, ये देखो मुझे पता था ये सवाल आएगा, बोर्ड में नहीं कर सकते यार, दिखने में आपको लगता है कि आपको कोई चार पांच नंबर देगा इसके ऊपर। ये ट्रिक जो होती है ना ये ज़्यादातर बोर्ड में नहीं इस्तेमाल कर सकते आप। मैथ बहुत आसान। अच्छा आपने बोला है सर और ट्रिक्स बोर्ड में अलाउ होती, अच्छा ऐसी ट्रिक्स, हाँ अगर ऐसी ट्रिक्स होती अलाउ तो बहुत आसान हो जाता, लेकिन फिर ये शॉर्टकट्स है, ये आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट नहीं देती। आप ये इतनी खूब, अच्छा ये हर जगह काम नहीं करती, ये आप जहन में रख लो, कहीं ना कहीं मसला आ जाता है। तो ये जो असल मेथड जो होता है ना वो असल चीज़ होती है। मेथड अगर आपको पता है ना वो असल मैटर करता है पूरा। ये कहाँ से बनी हुई है? ये इसी मेथड से तो बनी हुई है। अगर सोचो अगर आपके पास ये ना होता तो डायरेक्ट ये भी नहीं आता फिर। तो ये शॉर्टकट है जो इनसे बनी हुई होती है। बहरहाल तो अब करना ये है इसमें कि आपने एक्स स्क्वायर को यू ले लिया और एक्सपोनेंशियल को आपने वी ले लिया। अब वही काम करो, आप एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करते जाओ उस वक्त तक जब तक ये जीरो नहीं होता। तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स, फिर टू, फिर जीरो। मैं यहाँ पे एक्स क्यूब भी लिख सकता था, आपके पास एक टर्म एक्स्ट्रा हो जाती, लेकिन इतना बड़ा आता नहीं है एन ई डी में, किसी भी यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा नहीं देते आपको, वो बेसिक सा देते हैं पूरा। और एक्सपोनेंशियल फंक्शन तो ऐसा फंक्शन है, चलो मैं इसको थोड़ा मुश्किल कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए। मैं टू एक्स कर लेता हूँ इसको, तो अब इंटीग्रेट करते हुए थोड़ा मसला होगा आप लोगों को, क्योंकि अगर e की पावर x लिखो ना तो e की पावर x को आप जितनी दफ़ा इंटीग्रेट करो हमेशा e की पावर x ही आंसर आएगा। इसी तरह e की पावर x को जितनी दफ़ा डिफ्रेंशिएट करो, ये ऐसा सख्त फंक्शन है ना, जिसको कहते हैं ना सख्त लौंडा, ये ऐसा सख्त है ना कि इसको डिफ्रेंशिएट करते जाओ, इसको इंटीग्रेट करते जाओ, कुछ नहीं असर होता है इसको। तो वो आपके लिए एग्जाम्पल काफ़ी ईजी हो जाती। मैंने अब चेंज कर दिया, अब मैंने इसको e की पावर टू एक्स कर दिया, अब फर्क पड़ेगा। कैसे फर्क पड़ेगा? अगर आप e की पावर टू एक्स का डेरिवेटिव निकालो, सॉरी इंटीग्रल निकालो, मैंने क्लास के स्टार्ट में आपको बताया था किस तरह इंटीग्रेट करते हैं, तो इसका आंसर जो है वो ये आ जाएगा। मैं थोड़ी जगह छोड़ के लिख देता हूँ। E की पावर टू एक्स का इंटीग्रल होगा वन अपॉन टू ई की पावर टू एक्स, फिर जब दोबारा इंटीग्रेट करोगे अब हो जाएगा वन अपॉन फोर ई की पावर टू एक्स, फिर दोबारा करोगे अब हो जाएगा वन अपॉन एट ई की पावर टू एक्स। कैसे कर रहा हूँ ये आप लोग वहां पे देखना, आपको आइडिया हो जाएगा। सर अगला e की पावर x sine x कर दें, e की पावर x sine x, ये मैं करूंगा, डिफरेंट फंक्शन है मैं बताऊंगा आपको। अच्छा हाँ, ये जीरो था ना, तो आप रुक गए यहाँ पे, मजीद आगे करने की जरूरत नहीं है आपको। अब आप लिखो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, और इसके साथ लगाओ ना लगाओ बात एक ही है। इसको मल्टीप्लाई करो, इसको मल्टीप्लाई करो, इसको मल्टीप्लाई करो, आंसर क्या होगा, एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो इस पूरी टर्म से, तो ये हो जाएगा x square upon two e की पावर टू एक्स। फिर इस माइनस टू एक्स को मल्टीप्लाई करो वन अपॉन फोर ई की पावर टू एक्स से, तो टू से फोर कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स अपॉन टू ई की पावर टू एक्स। ये सिंप्लीफिकेशन है, इसमें अगर ना भी कुछ समझ आए तो आप लोग ध्यान से देखना, आपको समझ आ जाएगी। फिर टू को वन अपॉन एट से मल्टीप्लाई करो तो वन अपॉन फोर ई की power two x plus c, ये पूरा आपका आंसर हो जाएगा। Sir x square tangent inverse का भी करवाए। अच्छा यार, हर पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती, जहन में रखना। ये अगला सवाल मैंने एक्स स्क्वायर टेंजेंट इनवर्स ही करवाना था, लेकिन मैं पहले से बता रहा हूँ कि कितने सवाल मुश्किल हो जाते हैं इसके अंदर। ये वाले सवाल पता है क्यों ईजी है, इसमें एक्स आ रहा है, एक्स खत्म हो जाता है ना तो आपके लिए आसानी हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसे सवाल हैं जिसमें एक्स इन्वॉल्व नहीं है, जैसे आपने एक एग्जाम्पल दी ई की पावर है साइन एक्स, तो उसमें मजीद मसले हो जाते हैं। बहरहाल यहाँ तक तो अभी देख लो, ये दो सवाल तो आप लोगों को ईजी लगेंगे, बेसिक से मैंने स्टार्ट किया। इसमें बस ये होता है कि जब जीरो हो जाए ना एक फंक्शन तो आप रुक जाते हो वहाँ पे, और बाकी आप इनको मल्टीप्लाई करते हो और आपके पास डायरेक्ट आंसर आ जाता है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बाकी करवाता हूँ। अभी आपने जो कॉम्बिनेशन की है ना वो ये है कि अलजब्रिक और ट्रिग्नोमेट्रिक, अलजब्रिक और एक्सपोनेंशियल, तो ये दोनों आपने ट्रिक जो देखी है ना, इस पर कोई भी रैंडम आप डाल दो, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक अलजब्रिक के साथ ले आओ, कोई भी एक्सपोनेंशियल इसके साथ ले आओ, तो मेथड पूरा ये होगा। अब मेथड चेंज होते जाएंगे, हर केस में ये वाला मेथड नहीं होगा। जैसे मैं अभी एग्जाम्पल देता हूँ, उस वाले केस में देखना ये मेथड वैलिड नहीं है। जैसे अब हम एग्जाम्पल लेते हैं अलजब्रिक और लोगैरिथमिक की। X square l n x, simple सा फंक्शन है। अब मसला पता है यहाँ पे क्या आ रहा है, अलजब्रिक होता है एक्स स्क्वायर, लोगैरिथमिक होता है एल एन एक्स। अब ए पहले आ रहा है या एल पहले आ रहा है? एल पहले आ रहा है। तो होगा ये कि यहाँ पे आप यू जो है वो एल एन एक्स को लोगे और वी जो है वो एक्स स्क्वायर को लोगे। तो अब यहाँ पे कोई खत्म ही नहीं होगा, कोई जीरो आ ही नहीं सकता, क्योंकि एक्स स्क्वायर को जितनी दफा भी इंटीग्रेट करो जीरो नहीं हो सकता, एल एन एक्स को जितनी भी दफा डिफ्रेंशिएट करो ये जीरो नहीं हो सकता। अब ये मुश्किलात आपकी आ गई हैं, लेकिन इसका हल भी मौजूद है। इसका हल देख लेते हैं क्या होता है। सबसे पहले आप नॉर्मल काम करते हो वही काम करो, एल एन एक्स को आप डिफ्रेंशिएट करो, एल एन एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है। एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करो, इसका इंटीग्रल होता है एक्स क्यूब अपॉन थ्री। अब सवाल ये कि आप कब तक करोगे ये, इसको डिफ्रेंशिएट करते जाओ करते जाओ चलता जाएगा, इसको इंटीग्रेट करते जाओ ये भी चलता जा रहा है, तो रुकना कहाँ पे आपने? तो ये जो ट्रिक है ये हमें बताती है कि अगर कोई एक जीरो हो रहा है तब आप रुक जाओ, जो पहले आपने देखा था।
फिर ये ट्रिक बताती है कि अगर जीरो नहीं हो रहा तो फिर आप क्या देखोगे, अगर किसी रॉ के प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर सकते हो तो आप रुक जाओ वहीं पे। जैसे अगर आप इस रॉ को देखो, जब आप इसका प्रोडक्ट निकालोगे तो इसका प्रोडक्ट आएगा एक्स स्क्वायर अपॉन थ्री। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स स्क्वायर अपॉन थ्री आएगा। और एक्स स्क्वायर अपॉन थ्री को क्या आप इंटीग्रेट कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। एक्स स्क्वायर अपॉन थ्री का इंटीग्रल आ सकता है बिल्कुल। तो जब आप ये देखोगे ना किसी रॉ का प्रोडक्ट जो है उसको आप इंटीग्रेट कर सकते हो, तो उसी स्टेप में आप रुक जाओगे, आपको आगे जाने की जरूरत नहीं है। किस तरह इंटीग्रेट करेंगे, बेसिक पावर रूल लगाएंगे इसके ऊपर। तो अब जरा देखो क्या होगा। मैंने देखा कि यहाँ कि मैं मैं जो रॉ का प्रोडक्ट है इसको इंटीग्रेट कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे रुक गया। साइन लगाओ पॉजिटिव नेगेटिव, अब सॉल्व करो। अच्छा, जब आप डायगनली मल्टीप्लाई करते हो ना तो होता यह है कि आप डायरेक्ट आंसर लिख देते हो। जैसे एल एन एक्स मल्टीप्लाई होगा एक्स क्यूब अपॉन थ्री से, तो आपने डायरेक्ट आंसर लिख दिया। डायगनली जब मल्टीप्लाई करते हो तो डायरेक्ट आप आंसर लिखते हो, इसके साथ कोई इंटीग्रल या कुछ और चीज नहीं आती। लेकिन जब आप रॉ वाइज मल्टीप्लाई करते हो तो अब इसके साथ इंटीग्रल आता है। तो याद रखना, जब आप डायगनली मल्टीप्लाई करोगे इस तरह तो नो इंटीग्रल, डायरेक्ट आपका आंसर आ गया। लेकिन जब आप रॉ को मल्टीप्लाई करोगे तब आपके पास इंटीग्रल आ जाएगा। तो रूल ये कहता है कि जब जीरो नहीं हो रहा तो आप वहां रुक जाओ जिस रॉ का प्रोडक्ट इंटीग्रेट कर सकते हो। आंसर किस तरह लिखोगे, इसको आपने नॉर्मली मल्टीप्लाई कर दिया और जिस रॉ पे आप रुके हो ना उस रॉ को आपने मल्टीप्लाई करना है और उसके साथ आपने इंटीग्रल लगा देना है। उसके बाद आप सॉल्व करोगे। इसको सॉल्व करना मुश्किल नहीं है, ये आपके बाएं हाथ का खेल होगा। ये तो अपनी जगह पे रह जाएगा, x cube l n x upon three. अच्छा, ये जो थ्री है इसको बाहर कर दो, एक्स क्यूब से एक्स कैंसिल करो तो एक्स स्क्वायर बचेगा। तो अब ये इंटीग्रेट करना आपके लिए मुश्किल नहीं है, आप बहुत आसानी से इसको इंटीग्रेट कर सकते हो। तो इसका आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर का इंटीग्रल होता है x cube upon three, that's it. Next step में आप मल्टीप्लाई कर देना तो आंसर आ जाएगा। तो सेकंड स्टॉप क्या है, पहला स्टॉप तो था कि अगर कोई जीरो हो जाए तो आप रुक जाते हो। अगर कोई जीरो नहीं आ रहा तो आप देखोगे अगर रॉ का प्रोडक्ट इंटीग्रेट कर सकते हो तो वहां पे आप रुक जाओ, इस तरह सॉल्व करना इंटीग्रेट करना आपका आंसर आ जाएगा। अब एक तो इसके साथ अलजेब्रिक के साथ आ रहा है लोगैरिथमिक। अब मैं एक और एग्जांपल देता हूं जिसमें अलजेब्रिक के साथ आ रहा है इनवर्स। लेट कर लो, थोड़ा इजी कर लेते हैं क्योंकि ये मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसको इजी कर ले तो बेहतर है। एग्जाम में जब आएगा इजी करके आएगा, क्योंकि टेंजेंट इनवर्स इनवर्स के साथ मामला खराब हो जाता है, तो इसलिए इजी आएगा। लेट कर लो एक्स टेंजेंट इनवर्स आपके पास आ गया, तो किस तरह इंटीग्रेट करोगे। अब एक अलजेब्रिक है और एक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक है, तो आई पहले आता है, मतलब इनवर्स को आप यू ले लोगे, इनवर्स वाले फंक्शन को आपने u ले लिया और अलजेब्रिक को आपने v ले लिया। अगेन यहाँ पे कोई जीरो नहीं होगा, तो आपने देखना है किस रॉ के प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर सकते हो। टेंजेंट इनवर्स का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square और x का इंटीग्रल होता है एक्स स्क्वायर अपॉन टू। अब आपको मे बी दिखने में लगे या ना लगे, लेकिन आप इसके प्रोडक्ट को इंटीग्रेट कर सकते हो। जो रॉ आई है ना, इसके प्रोडक्ट को इंटीग्रेट कर सकते हो। कैसे करोगे? मैंने वही बताया, अगर यहाँ पे कुछ और होता ना तो यहाँ पे एक्स क्यूब आ जाता, तो आपका इंटीग्रल मुश्किल हो जाता। That's why जब ये वाला सवाल आता है तो वो ईजी करके आपको देते हैं। तो इसकी रॉ के प्रोडक्ट को इंटीग्रेट कर सकते हो। अभी आपको शायद डायरेक्ट समझ ना आए, मैं जब बताऊंगा तो किस तरह इंटीग्रेट करना है तब आपको क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल आप यहाँ पे रुक जाओ, आप इस चीज़ पे ईमान ले आओ कि इसको, इसके प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर सकते हो। तो पॉजिटिव नेगेटिव ये इस तरह लगा दो। अब आप इसका आंसर लिखो। आंसर किस तरह लिखोगे? टेंजेंट इनवर्स को इससे मल्टीप्लाई करो, टेंजेंट इनवर्स मल्टीप्लाई हुआ एक्स स्क्वायर अपॉन टू से, मल्टीप्लाई कर दिया। फिर बाहर माइनस साइन है, माइनस लिख दिया। मैं वहां पे लिख देता लेकिन जगह नहीं थी तो नीचे लिख रहा हूं। फिर इस रॉ को मल्टीप्लाई करो आपस में, तो ये टू जो है इसको तो बाहर बाहर ना करो, चलो ऐसे ही रहने दो। One upon one plus x square को मल्टीप्लाई कर दो एक्स स्क्वायर अपॉन टू से, इसको आपको इंटीग्रेट करना है। तो कैसे करोगे इंटीग्रेट? जो पहली टर्म है यार वो मैं लिख नहीं रहा, इसको एज it is copy कर देना यहाँ पे। जो असल चीज़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये वन अपॉन टू जो है इसको बाहर कर दो पहले, तो ऊपर बचा एक्स स्क्वायर, नीचे बचा एक्स स्क्वायर प्लस वन और बाहर बचा डी एक्स। इसको आपने इंटीग्रेट करना है। तो इंटीग्रेट की एक टेक्निक ये भी होती है, ये कोई फॉर्मूला कोई रूल नहीं है, लेकिन टेक्निक ये भी होती है कि आप देखो कि नीचे भी अगर एक्स स्क्वायर मौजूद है और ऊपर भी एक्स स्क्वायर मौजूद है, तो फिर आप ऊपर किसी तरह सेम कर लो। मतलब नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन है ना, तो ऊपर भी आप किसी तरह प्लस वन ले आओ। तो वो कैसे लाओगे? उसको लाने का तरीका ये होगा कि आप ऊपर प्लस वन और माइनस वन लिख दो। बात यही की आपने वन ऐड करवाया, वन सब्ट्रैक्ट कर दिया और नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन अपनी जगह पे आ गया। ठीक है, अब आप एल सी एम ब्रेक कर दो। आप लिखोगे x square plus one divided by x square plus one, मतलब आपने इन दो टर्म को एक साथ पिक किया और इसके नीचे पूरा डिनोमिनेटर लिखा, फिर minus one divided by x square plus one. मैं तभी बताया था मुश्किल हो जाते हैं सवाल। आपने क्या कर दिया, एल सी एम ब्रेक कर दिया। उसके बाद आपके लिए इजी हो जाएगा। मैं आखिरी स्टेप बता देता हूँ, उसके बाद आप लोग खुद कर ही लोगे कि पहली वाली टर्म ये शुरू में जो आई थी इसको तो एज it is copy करो, minus one upon two X square plus one divide by x square plus one, ये तो वन हो जाएगा, और ये one upon one plus x square अपनी जगह पे आ गया। ये आपकी फाइनल फॉर्म है। इसके बाद आप इसको आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। कैसे भाई, वन को इंटीग्रेट करना तो मुश्किल नहीं है ना, वन लिखो ना लिखो बात एक ही है। तो जब आप dx को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो dx का इंटीग्रल तो बड़ा ईजी होता है, x के बराबर होता है। इसको कैसे इंटीग्रेट करोगे, इस पर वही फॉर्मूला लगाओगे जो अभी मैंने टेंजेंट इनवर्स का बताया था, बिल्कुल वही वाला फॉर्मूला लगेगा इसके ऊपर। या वैसे भी इसको सोचो, मैंने क्लास के स्टार्ट में ये चीज़ बताई थी कि जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो आप सोचो ये किसका डेरिवेटिव है, ये टेंजेंट इनवर्स का डेरिवेटिव होता है। तो जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो आंसर में टेंजेंट इनवर्स आ जाएगा। तो अब इसको इंटीग्रेट करना मुश्किल काम नहीं है, लेकिन ये सवाल नॉर्मली एम सी क्यूज़ में आते नहीं हैं क्योंकि ये बहुत बड़े हो जाते हैं। लेकिन अगर आगे यूनिवर्सिटी में आ सकते हैं, मे बी एन ई डी के टेस्ट में आ जाइए, लेकिन बोर्ड एग्जाम में तो भूल जाओ, वो तो ऐसे आते भी नहीं है एमसीक्यूज़ के अंदर। आपके बोर्ड एग्जाम में इंटीग्रेशन बाय पार्ट के मैंने सवाल देखे ही नहीं एमसीक्यूज़ के अंदर, क्योंकि मुश्किल होते हैं इसलिए वो देते नहीं हैं। अगर आया तो ये वाला सवाल आएगा, क्योंकि अगर आप एक्स स्क्वायर कर दोगे ना तो इंटीग्रल और मुश्किल है। तो that's why practice कर लो इसकी भी, ये भी आ सकता है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अब आखिरी कैटेगरी है, ये आपने दूसरा स्टॉप देखा था। पहला स्टॉप था जब जीरो हो जाए कोई, दूसरा स्टॉप होता है कि जब रॉ के प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर सकते हो। अब जो तीसरा स्टॉप है उस पर आ जाओ, और वो आखिरी एग्जाम्पल है इससे रिलेटेड, क्योंकि ट्रिक बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके काफ़ी डिफरेंट केसेस हैं। अब मैं अगर पहला केस डिस्कस कर लेता तो आप लोग कुछ सवालों में जाके फंस जाते हैं, जैसे इन सवालों में इसमें कोई जीरो ही नहीं हो रहा था, या इस सवाल में फंस जाते हैं। अब जो ये मेथड है ना, ये है एक्सपोनेंशियल और ट्रिग्नोमेट्रिक, दोनों ढीठ फंक्शन है, दोनों में से कोई भी खत्म ही नहीं होता कभी भी। किसी को भी इंटीग्रेट कर लो, किसी को भी डिफरेंशिएट कर लो, कोई खत्म ही नहीं होता। और ना कभी इनके रॉ के प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर सकते हो, आप पूरी जिंदगी लगे रहो कभी इनको इंटीग्रेट ही नहीं कर सकते। तो इसका हल हम क्या निकालते हैं, इसका हल अगर आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट में देखो तो उसमें भी कोई हल नहीं होता। उसमें भी अगर आपको पता हो तो आप बस लेफ्ट हैंड साइड जो होती है उसको किसी तरह लाते हो और वो बस जुगाड़ करके कर लेते हो। ये बड़े मनहूस होता है एक्सपोनेंशियल और ट्रिग्नोमेट्रिक। अगर आप इस रूल में देखो तो नॉर्मली टी ई लिखा हुआ होता है, लेकिन ऑर्डर मैटर नहीं करता। जब ये दो फंक्शन आ जाए, किसी को भी यू ले लो, किसी को भी वी ले लो, क्योंकि दोनों ही ढीठ है, दोनों ही नहीं होना है आपसे, तो मर्जी आपकी। लेकिन हम रूल को फॉलो करते हैं। आ, रूल के मुताबिक टी पहले आ रहा है तो आप साइन को ले लो यू और एक्सपोनेंशियल को ले लो वी। अब इसमें आप क्या करते हो, सबसे पहला स्टेप तो परफॉर्म करो। साइन का इंटीग्रल होगा, सॉरी साइन का डेरिवेटिव होगा कॉस, और ई की पावर एक्स का इंटीग्रल होगा ई की पावर एक्स। फिर कॉस का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन, और e की पावर x का इंटीग्रल e की पावर x। ये सिलसिला कब तक चलता जाएगा? अब यहाँ पे दूसरा वाला काम नहीं हो सकता। आप किसी भी रॉ को मल्टीप्लाई करो फिर भी इंटीग्रेट नहीं कर सकते। लेट कर लो अगर आप इस रॉ को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो दोबारा e की पावर x sin x आ जाएगा, कैसे इंटीग्रेट करोगे? तो ये चीज़ आ जाएगी पूरी। तो इसके लिए अब तीसरा स्टॉप है। वो तीसरा स्टॉप क्या होता है कि अगर आप किसी रॉ को मल्टीप्लाई करो और आपको वही ओरिजिनल फंक्शन मिल रहे हों जो सवाल में आपको मिल रहे हैं। जैसे अगर आप इस रॉ को मल्टीप्लाई करो तो देखो सवाल में भी आपको e की पावर x था और sin x था, इसमें भी e की पावर x और sin x मिल रहा है। तो जैसे आप ऑब्जर्व करो कि अगर मैं किसी रॉ को मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो मुझे वही दो फंक्शन मिल रहे हैं जो मेरे पास सवाल के अंदर थे, तो फिर आप वहां पर रुक जाओ। पहले इस स्टेप में नहीं आप रुक सकते थे क्योंकि इसमें आपको कॉस मिल रहा था, सवाल में साइन गिवन था, तो आप इस स्टेप में रुक जाओ क्योंकि आपको वही दो फंक्शन मिल गए जो सवाल में थे। अब आप वही काम करो और जिस रॉ पे रुके हो उन रॉ को आपस में मल्टीप्लाई करोगे। अच्छा, नॉर्मली जो मैं आई लिखता था ना, अगर आपने नोट किया हो तो हर आंसर के साथ मैं आई लिखता हूँ। उसका मतलब होता है मैं इस पहली चीज़ को आई के बराबर लेट करता हूँ। जो इंटीग्रल गिवन होता है ना उसको हम आई के बराबर लेट करते हैं। तो ये जो पूरा इंटीग्रल है ये आई के बराबर। अब आप इसको सॉल्व करो, साइन एक्स को ई की पावर एक्स से मल्टीप्लाई करो, ये आ जाएगा। माइनस कॉस को ई की पावर एक्स से करो तो माइनस कॉस ई की पावर एक्स। और अब आप रॉ को मल्टीप्लाई कर रहे हो ना तो अब इंटीग्रल का साइन आएगा। जैसे ही आप रॉ को मल्टीप्लाई करते हो तो आप इंटीग्रल का साइन लिखते हो। सर लेकिन साइन नेगेटिव है, किसका नेगेटिव है? हाँ, नेगेटिव साइन से मैटर नहीं करता, मैंने तभी वर्डिंग बोली है वही दो फंक्शन आने चाहिए। अभी बात फंक्शन की हो रही है, अभी उनके साइन की बात नहीं हो रही। ई की पावर एक्स और साइन ये होने चाहिए, विद नेगेटिव है या इनका कोएफिशिएंट टू थ्री, यहाँ पे अगर थ्री साइन होता एक ही बात है। आपने देखने फंक्शन वो होने चाहिए, उनके साथ माइनस हो, उनके साथ टू हो, उनके साथ ई हो, कुछ भी हो, ये मैटर नहीं करता। यहाँ पे साइन, यहाँ पे एक्सपोनेंशियल, तो आपका मैच कर गया। क्योंकि अब जो मैं काम करने लगा हूँ वो आपको समझ आ जाएगी उसकी रीजन। कोई भी अगर कांस्टेंट लिखा हुआ है उसको इंटीग्रल से बाहर कर सकते हो ना, तो अगेन ये वाली फॉर्म आ जाएगी। अगर माइनस लिखा हुआ है उसको भी इंटीग्रल से बाहर कर दो। असल में ये फॉर्म चाहिए थी आपको। अब आपने किया क्या, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और इनको आपने रॉ वाइज मल्टीप्लाई किया तो आपने इंटीग्रल का साइन लगा दिया। लेकिन अब आप थोड़ा यहां पे गौर करो, गौर किस चीज़ का करना है कि जो पूरी चीज़ है ये पूरा सवाल है ना, मतलब अगर आप इसको एनालाइज करो तो ये पूरा एक्चुअल सवाल है जिसको आपने किसके बराबर लेट किया हुआ है, आई के बराबर। तो ये भी तो पूरी चीज़ आई के बराबर हो जाएगी ना, इस पूरी को आई के बराबर ले लो। तो अब आपका सवाल क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड पे आई है, फिर लिखा हुआ है ए की पावर एक्स मैं कॉमन ले लेता हूँ, sine x minus cos x, मतलब इन दो टर्म से मैंने e की पावर एक्स कॉमन ली हुई है, तो साइन एक्स कॉस एक्स, और ये पूरी चीज जो है ये एक्चुअल सवाल है पूरा जिसको मैंने आई के बराबर लेट किया था, तो ये आई हो गया।
मैंने बताया था इसको कोई और हल नहीं है, इसका यही हल है। क्या आप इसको यहाँ पे रोक देते हो, फिर इसको आई कह देते हो। अब ज़रा ऑब्जर्व करो, यहाँ पे भी माइनस आई, यहाँ पे भी आई है। बेसिकली सवाल में आपको इस आई की वैल्यू निकालनी है ना, इस इंटीग्रल की वैल्यू निकालनी है। तो आप इस माइनस आई को इधर ले आओ, इधर आके टू आई हो जाएगा, बस यही काम है। अब आपको जस्ट I की वैल्यू चाहिए, टू को डिवाइड कर दो, ये पूरा इसका इंटीग्रल आ जाएगा। तो आपने खुद देखा है ट्रिक भी इतनी बड़ी ट्रिक है। तो ये सवाल नॉर्मली कम ही आते हैं, मेजॉरिटी आप एम सी क्यूज देखो अलजब्रिक और ट्रिग्नोमेट्रिक होता है, अलजब्रिक और एक्सपोनेंशियल होता है मेजॉरिटी सवालों में, Integration बाय पार्ट के जो एम सी क्यूज में आते हैं। लेकिन ये भी आ सकते हैं, इसलिए मैंने एक एक सबकी एग्जाम्पल करवा दिया ताकि आप लोगों को इशू ना हो। तो टॉपिक पूरा कंप्लीट हो गया Integration बाय पार्ट का। सिक्स पॉइंट सेवन में आखिरी एक फॉर्मूला था, वो सिक्स पॉइंट सेवन के क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर था, वो मैं बता देता हूँ। फॉर्मूला ये था कि अगर e की पावर x बाहर मौजूद है, अंदर एक फंक्शन है और उस फंक्शन का डेरिवेटिव उसके साथ मौजूद है। क्या मैंने बोला e की पावर x मौजूद है बाहर, अंदर एक फंक्शन है, उसका डेरिवेटिव उसके साथ मौजूद है। तो इस पूरी चीज़ का आंसर होता था e की पावर x, जो फंक्शन है वो लिखो, plus c constant of integration. जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आपके पास लिखा हो e की पावर x tangent x, नहीं टेंजेंट इनवर्स कर लेते हैं, one upon one plus x square d x. तो देखो e की पावर x बाहर मौजूद है, अंदर ये फंक्शन मौजूद है, इस फंक्शन का डेरिवेटिव, टेंजेंट इनवर्स का डेरिवेटिव क्या होता है, one upon one plus x square. तो जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव साथ मौजूद है, तो फॉर्मूला लगा दो। फॉर्मूला क्या है, e की पावर x, जो फंक्शन है उसको लिखो, प्लस c, आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर जो है ना, उसके शुरू के चार पांच क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेना, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। मैं एक और करवा देता हूँ कि लेट कर लो आपके पास आ जाए e की power x sine x plus cos x, इसका आंसर क्या होगा। तो वही बात है, e की पावर x बाहर मौजूद है, अंदर आप साइन को फंक्शन ले लो, साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस, जो के साथ मौजूद है, फंक्शन का डेरिवेटिव साथ मौजूद है, तो इसका आंसर हो जाएगा e की पावर x, जो भी फंक्शन है वो लिखो और प्लस सी लगा दो। तो ये भी एक फॉर्मूला था Integration बाय पार्ट की एक्सरसाइज के अंदर।